हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम Current affairs से रिलेटेड कुछ अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। तो देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है भारत, ये क्वेश्चन हमने Current affairs January 2020 से, जनवरी से शुरू करेंगे, जहां तक अभी जून चल रहा है यहां तक के पहले कवरअप करेंगे, उसके बाद Daily current affairs की वीडियोस रेगुलर मिलेंगी, क्योंकि पिछला छूटा हुआ है बहुत सा तो उसको कवर करते हैं। तो यहाँ पे आप लोग को डिटेल नहीं मिलेगी, क्वेश्चन क्वेश्चन के साथ में आंसर मिलेगा तुरंत। भारतीय रिजर्व बैंक ने किस भुगतान बैंक के प्रमाण पत्र सी ओ ए को रद्द कर दिया है? Fino payment bank, Vodafone M Paisa, Aditya Birla payment bank या इनमें से कोई नहीं। तो ये किसको रद्द किया गया है? वोडाफोन एम पैसा को। ये भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने इसको रद्द कर दिया है। जो बैंक के प्रमाण पत्र होते हैं सी ओ ए, इसको रद्द कर दिया है Vodafone M Paisa. Next question, women with wheels cab सेवा किस शहर में शुरू हुई? जो वुमेन विद व्हील्स सेवा शुरू की गई थी वो किस शहर में शुरू हुई थी? नई दिल्ली, भोपाल, लखनऊ, हैदराबाद। तो ये शुरू हुई है नई दिल्ली में, ये जनवरी में शुरू हुई थी। ये जनवरी से ही रिलेटेड सारे क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कैटरीन साकलारो पौलोव किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? पेरिस, लंदन, ग्रीस या पोलैंड? तो ये बनी है ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति। नाम ध्यान रखिएगा, कैटरीन नाम, और ये इनका नाम पूरा है साकलरो पौलोव, और ये ग्रीस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व तीरंदाजी में किस देश से निलंबन हटा दिया है? यानी जो विश्व तीरंदाजी था उसमें किस देश के निलंबन को हटा दिया गया है? चीन, जापान, अमेरिका या भारत? तो ये भारत का जो निलंबन लग हुआ था उसको हटा दिया गया है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक किस राज्य में खोला गया? मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब या केरल? तो भारत का पहला ई कचरा क्लिनिक जो खोला गया है वो कहाँ खोला गया है? मध्य प्रदेश राज्य में खोला गया है। और मध्य प्रदेश की राजधानी होती है भोपाल, गुजरात की राजधानी है गांधीनगर और केरल की है तिरुवनंतपुरम। और पंजाब का आप लोग को बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस देश ने पूर्व सैन्य अधिकारी री सान गोन को देश का नया विदेश मंत्री नियुक्त किया है? चीन, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया या रूस? तो किस देश ने पूर्व सैन्य अधिकारी री सान गोन, ये री सान गोन है, इनको किस देश ने विदेश मंत्री नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त हुए हैं उत्तर कोरिया। ये विदेश मंत्री नियुक्त किया गया कहाँ के हैं? ये उत्तर कोरिया के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने दुनिया का सबसे छोटा सिक्का जारी किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आने वाली प्रतियोगी एग्जाम से, जैसे BEO है आपका, यूपीपीएससी है, UP triple S C, super TET, K V S P R T, D triple S B P R T, इन सभी एग्जाम्स में इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब एक प्लेस पे हो जाएंगे। अमेरिका, भारत, चीन, स्विट्जरलैंड। तो ये सबसे छोटा सिक्का जारी किया है स्विट्जरलैंड ने। और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को समय से मिल सके। कौन सा टेनिस खिलाड़ी यूएस ओपन के बाद ऑस्ट्रेलियन ओपन में भी 100 मैच जीतने वाला पहला खिलाड़ी बन गया है? रोजर फेडरर, नोवाक जोकोविच, राफेल नडाल या जॉन मिलमैन। तो ये पहला खिलाड़ी कौन बन गया 100 मैच जीतने वाला? तो ये बने हैं रोजर फेडरर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहाँ पे गलत भी बहुत होते हैं। कभी राफेल नडाल आंसर होता है तो कभी रोजर फेडरर। तो प्रेजेंट टाइम में रोजर फेडरर हैं। Next question, England cricket team test cricket में कितने लाख रन बनाने वाली टीम बनने वाली पहली क्रिकेट टीम बन गई? यानी जो पहली क्रिकेट टीम बन गई है वो कितने लाख रन बनाई है? 7 लाख, 9 लाख, 10 लाख या 5 लाख? तो ये 5 लाख इसका राइट आंसर होगा। और ये डेटा है जनवरी तक का, ये जो जनवरी का Current affairs है तो ये 26 जनवरी का Current affairs था, उससे रिलेटेड ये डेटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले कितने वर्ष में भारतीय रुपया एशिया की सबसे कमजोर मुद्राओं में से एक है बन गया है? 1 वर्ष, 2 वर्ष, 3 वर्ष या 4 वर्ष? तो एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले एक वर्ष नहीं, यहाँ पे एक वर्ष से भारतीय रुपया जो है एशिया के सबसे कमजोर मुद्राओं में से एक बन गया है। एक वर्ष इसका राइट आंसर होगा। 11 नंबर देख लेते हैं। 25 जनवरी को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? यानी 25 जनवरी को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है ये बताना है। भारतीय महिला दिवस, भारतीय पर्यटन दिवस, भारतीय शिक्षा दिवस या इनमें से कोई नहीं। तो क्या मनाया जाता है 25 जनवरी को? ये मनाया जाता है भारतीय पर्यटन दिवस। इसी के साथ में ये भी ध्यान रखिएगा मतदाता दिवस भी पूछ लिया जाता है, ये भी मनाया जाता है 25 जनवरी को ही मतदाता दिवस भी मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मेंटेन कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? सौरभ चौधरी, दीपक कुमार, दिव्यांश सिंह पंवार या इनमें से कोई नहीं। तो ये क्वेश्चन आप लोग के लिए है, ये आप लोग को कमेंट के माध्यम से बताना है कि मेंटेन कप जो हुआ था पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता था, तो ये आप लोग को बताना है कमेंट के माध्यम से कि इसका राइट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में किस बैंक ने एटीएम के माध्यम से कार्डलेस कैश निकासी की सुविधा शुरू की है? बीओआई यानी bank of India, ICICI bank, HDFC bank या बैंक ऑफ बड़ौदा। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जो एटीएम के माध्यम से कार्डलेस, कार्डलेस कैश निकासी की सुविधा शुरू की है आईसीआईसीआई बैंक ने, यानी B option is right. Next question, किसने ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी आधारित भुगतान प्रणाली वज्र प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? पेयू के द्वारा, फोनपे के द्वारा, पेटीएम के द्वारा या एनपीसीआई के द्वारा। तो ये लॉन्च किया गया है एनपीसीआई के द्वारा। जो ब्लॉकचेन प्रौद्योगिकी आधारित भुगतान प्रणाली वज्र प्लेटफॉर्म है, ये लॉन्च किया है एनपीसीआई। ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एनपीसीआई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश को जी सेवेंटी सेवन समूह की अध्यक्षता दी गई है? जी ट्वेंटी अलग होता है और जी सेवेंटी सेवन अलग है। तो जी सेवेंटी सेवन की अध्यक्षता अर्जेंटीना, गुयाना, ब्राज़ील या चीन को दी गई है। ये, ये अध्यक्षता किसको दी गई है? गुयाना को। बी ऑप्शन राइट होगा। और जी ट्वेंटी के अभी जो कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड जितने भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या जो भी अध्यक्षता हुई वो सऊदी अरबिया ने किया है। इसकी अध्यक्षता जी ट्वेंटी की इस बार किसने किया है? सऊदी अरब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटीन, किस देश ने हाल ही में दक्षिण एशिया क्षेत्र में पहली बार ई पासपोर्ट सुविधा शुरू की है? किसने अभी हाल ही में ई पासपोर्ट सुविधा शुरू की है? भारत, चीन, बांग्लादेश या ऑस्ट्रेलिया। तो ये सुविधा शुरू की गई है बांग्लादेश के द्वारा। और बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और यहाँ पे जो मुद्रा चलती है उसको बोलते हैं टका।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 17, ग्लोबल करप्शन इंडेक्स 2019, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। ग्लोबल करप्शन इंडेक्स 2019 में भारत कौन सा स्थान पर रहा, ये बताना। जो ग्लोबल करप्शन इंडेक्स 2019 जारी किया गया उसमें भारत का कौन सा स्थान रहा? 95, 80, 68 क्या 28? तो ये स्थान रहा है 80 यानी 80वें स्थान पर भारत रहा है। जो ग्लोबल करप्शन इंडेक्स की सूची जारी हुई 2019 की जो सूची जारी की गई है उसमें भारत एटीन्थ स्थान पे रहा है, यानी 80 नंबर पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अमेरिका में भारतवंशी सिख अमृत सिंह को कौन सा पगड़ी धारक डिप्टी कांस्टेबल बनाया गया है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा? तो ये किस नंबर के पगड़ी धारक डिप्टी कांस्टेबल बनाए गए हैं? भारतवंश जो अमेरिका में है भारतवंशी सिख है, इनका नाम है अमृत सिंह। तो ये कांस्टेबल बनाए गए पहले नंबर के, ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के वैज्ञानिकों ने हाल ही में मच्छरों में पाए गए एक नए वायरस को यादा यादा वायरस नाम रखा है? यानी जो मच्छरों में एक नया वायरस पाया गया है उसका नाम यादा यादा वायरस रखा गया है, ये किस देश का है? भारत, चीन, ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका? तो ये वायरस जिसका नाम यादा यादा वायरस रखा गया है ये किस देश के वैज्ञानिकों ने इस नाम रखा है? ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेट करता है, सी ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 20, आप लोग अपनी स्कोरिंग भी करते रहिए क्योंकि आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। 50 क्वेश्चन यहाँ पे हमने लिए हुए हैं, 50 में से कितने क्वेश्चन आपके सही होते हैं, क्योंकि ये रिवीजन टाइप के क्वेश्चन हैं इसलिए इसमें डिटेल नहीं दी जा रही है। बाकी जितने भी आप लोग को Current affairs रिलेटेड जो भी अभी तक वीडियोस दी गई हैं उसमें सभी में डिटेल्स आपको बताई गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने किस देश को रोहिंग्या आबादी को सुरक्षा देने का आदेश दिया है? भारत, चीन, बांग्लादेश या म्यांमार? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने जो रोहिंग्या आबादी है इसको सुरक्षा देने का आदेश किसको दिया है? ये म्यांमार को दिया है। डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 21, भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जो भारतीय स्टेट बैंक है उसके प्रबंध निदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया है?
अरुंधति भट्टाचार्य, संजीव चड्ढा, चल्ला श्रीनिवास सुलू शेट्टी या रजनीश कुमार। तो ये नियुक्त हुए हैं चल्ला श्रीनिवास सुलू शेट्टी, यानी भारतीय स्टेट बैंक के प्रबंध निदेशक के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। Next question 22, Greenpeace India report के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बरेली, कानपुर, झरिया या भोपाल। तो आप लोग तुरंत टिक कर देंगे कानपुर, लेकिन कानपुर क्या होगा? ये रॉन्ग आंसर होगा यहाँ पे। तो ग्रीन पीस इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा बन गया है? ये झरिया है। सी ऑप्शन राइट होगा। अब ये आप लोग को बताना है ये झरिया प्लेस है ये कहाँ पे पड़ता है, किस शहर में पड़ता है, यानी किस स्टेट का ये शहर है झरिया, वो बताना है आप लोग को कमेंट के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 के लिए वैश्विक नागरिक पुरस्कार सिस्को यूथ लीडरशिप अवार्ड किसने जीता? प्रिया प्रकाश, संदीप पटेल, सौगात गुप्ता या अनिल रॉय गुप्ता। तो ये 2019 के लिए वैश्विक नागरिक पुरस्कार जो है सिस्को यूथ लीडरशिप अवार्ड जीता है प्रिया प्रकाश ने, यानी ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 24, मनमोहन सूद का हाल ही में निधन हो गया, वह किस खेल से संबंधित हैं? इनका निधन जनवरी में हुआ, तो ये किस खेल से संबंधित हैं? फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट या मुक्केबाजी। तो ये रिलेट करते हैं क्रिकेट से। जो मनमोहन सूद थे ये रिलेट करते हैं क्रिकेट से। 25 नंबर देख लेते हैं, प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 को किसने प्रस्तुत किया है? जो प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 प्रस्तुत किया गया, किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? अमित शाह, रामनाथ कोविंद, नरेंद्र मोदी या एम वेंकैया नायडू। तो ये प्रस्तुत किया गया है रामनाथ कोविंद के द्वारा। ये हमारे वर्तमान के राष्ट्रपति हैं और एम वेंकैया नायडू जी जो हैं वो उपराष्ट्रपति हैं, जबकि नरेंद्र मोदी जो हैं हमारे भारत के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 26, प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के ब्रेग्जिट विधेयक को किस देश की संसद ने मंजूरी दे दी है? पहले तो ये आपको पता होना चाहिए जो बोरिस जॉनसन है ये कहाँ के प्रधानमंत्री हैं, किस देश के प्रधानमंत्री हैं। और उसके बाद इसमें दूसरा क्वेश्चन बन जाता है ब्रेग्जिट विधेयक, जो ब्रेग्जिट विधेयक है ये किस देश ने अपनी संसद में लागू किया है और किस देश की संसद ने इसको मंजूरी दी? यानी इसमें तीन से चार क्वेश्चन बन जाते हैं। ब्रिटेन संसद, ऑस्ट्रेलियाई संसद, जापानी संसद या अमेरिकी संसद। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा ब्रिटेन संसद। यानी बोरिस जॉनसन जो है कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? ब्रिटेन के। यानी इंग्लैंड, जो ब्रिटेन इंग्लैंड सब एक ही है ना, वहाँ के प्रधानमंत्री हैं। और अगर पूछा जाए ब्रेग्जिट विधेयक, जो ब्रिटेन संसद में कौन सा विधेयक पास हुआ, तो ये ब्रेग्जिट विधेयक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 27, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2020 में किस बॉलीवुड अभिनेत्री को क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? यानी जो 2020 का वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हुआ है 2020, ये बॉलीवुड की किस अभिनेत्री को क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? करीना कपूर, प्रियंका चोपड़ा, आलिया भट्ट या दीपिका पादुकोण। तो ये क्रिस्टल अवार्ड से सम्मानित किया गया है दीपिका पादुकोण को, यानी D option is right. Next question देखते हैं 28, भारत की राज्य सरकार ने 26 जनवरी से स्कूलों में संविधान की प्रस्तावना पढ़ाना अनिवार्य कर दिया है। ये बताना है कौन सी राज्य सरकार ने इसको अनिवार्य किया है? गुजरात सरकार, महाराष्ट्र सरकार, आसाम सरकार या बिहार सरकार। तो ये किस प्रस्तावना पढ़ाना किसने अनिवार्य कर दिया है? ये महाराष्ट्र सरकार ने अनिवार्य कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 29, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में किस राज्य ने 78 मेडल के साथ 256 मेडल जीतते हुए चैंपियनशिप जीत ली? महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा या पंजाब। तो ये चैंपियनशिप किसने जीत ली है? महाराष्ट्र ने, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। Next question 30, Khelo India games में गोल्ड मेडल जीतने वाले खिलाड़ी को किस राज्य सरकार ने 1 लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा की है? ये किसके द्वारा अनाउंस किया गया है कि खेलो इंडिया गेम्स जो है उसमें गोल्ड मेडल जीतने वाले के खिलाड़ी को 1 लाख रुपए दिए जाएंगे? गुजरात सरकार, मध्य प्रदेश सरकार, बिहार सरकार या असम सरकार। तो ये इनाम देने की योजना किस सरकार के द्वारा 1 लाख रुपए देने की घोषणा की गई थी? मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा। ये सारे क्वेश्चन जितने भी अभी तक हमने क्वेश्चन कराए हैं और आगे अभी इसके पांच, पांच पार्ट आएंगे। जो जनवरी मंथ है उसके 5 पार्ट हमने, अ, टाइप अप किए हुए हैं, वहाँ से आपको 5 पार्ट मिलेंगे। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आपके जनवरी से रिलेटेड, जनवरी मंथ में जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चन आपको हम इस वीडियो में मिलेंगे। जो इस तरीके से part 1, part 2, part 3, part 4, part 5 मिलेगा आप लोगों को जनवरी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 31, किस राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना का शुभारंभ किया है? गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान। तो ये कृषक दुर्घटना कल्याण योजना का शुभारंभ किया है उत्तर प्रदेश ने, यानी बी ऑप्शन राइट होगा। यानी अगर पूछा जाए किस राज्य ने हाल ही में मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना का शुभारंभ किया तो उत्तर प्रदेश उसका सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने स्थापना दिवस की अड़तालीसवीं वर्षगांठ मनाई? महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, मेघालय या आसाम? तो ये वर्षगांठ मनाई गई है मेघालय के द्वारा। अड़तालीसवीं वर्षगांठ क्वेश्चन के अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा Meghalaya, C option. Thirty three question number, global social mobility report 2020 के पहले संस्करण की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्लोबल सोशल मोबिलिटी रिपोर्ट जो जारी हुई थी 2020 की, उसके पहले संस्करण में सूची में कौन सा फर्स्ट स्थान पर रहा है, देश शीर्ष पर रहा है, ये बताना है। डेनमार्क, फिनलैंड, अमेरिका या ब्राजील। तो ये शीर्ष पर रहने वाला देश है डेनमार्क, यानी ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फोर, किस राज्य सरकार ने स्कूलों में संविधान की प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य कर दिया? यानी कौन सी राज्य सरकार है जिसने स्कूल में संविधान की प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य कर दिया है? बिहार, उड़ीसा, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश। से रिलेटेड अभी क्वेश्चन हमने ऊपर कराया हुआ था। तो ये राज्य है महाराष्ट्र, यानी महाराष्ट्र राज्य सरकार ने स्कूल में संविधान की प्रस्तावना पढ़ना अनिवार्य कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फाइव, फिट इंडिया साइक्लोथॉन किस राज्य में आयोजित किया गया है? जो फिट इंडिया साइक्लोथॉन है ये किस राज्य में आयोजित किया गया है? गोवा, गुजरात, केरल या पंजाब? तो ये आयोजित जो किया गया है ये गोवा में आयोजित किया गया। जो फिट इंडिया साइक्लोथॉन है ये आयोजित हुआ है गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सिक्स, टाइटैनिक के मलबे के संरक्षण को लेकर अमेरिका और किस देश के बीच समझौता हुआ है? ये जो टाइटैनिक है उसके मलबे के संरक्षण को लेकर अमेरिका और दूसरा देश कौन सा उसके बीच समझौता हुआ है? ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, चीन, जापान। तो ये समझौता हुआ है अमेरिका और दूसरा देश है ब्रिटेन, यानी इन दोनों देशों के बीच में जो टाइटैनिक का मलबा है उसका संरक्षण का समझौता हुआ है, संरक्षण करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सेवन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और किसने संयुक्त रूप से जोगबनी विराटनगर में दूसरे एकीकृत चेक पोस्ट का उद्घाटन किया है? Donald Trump, KP Sharma Oli, Xi Jinping या इनमें से कोई नहीं। तो प्रधानमंत्री और संयुक्त रूप से जोगबनी विराटनगर जो है दूसरे एकीकृत चेक पोस्ट का उद्घाटन किसने किया है? केपी शर्मा ओली, ये नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 38, भारत के इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में किस देश के राष्ट्रपति बोल्सनारो मुख्य अतिथि रहे हैं? कनाडा, ब्राजील, जापान या अमेरिका? तो भारत के जो इकहत्तरवां गणतंत्र दिवस अभी हाल ही में मनाया गया, तो किस देश के राष्ट्रपति बोल्सनारो मुख्य अतिथि रहे हैं? ये हैं ब्राजील के। अगर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस तरीके के क्वेश्चन हर बार जो प्रतियोगी exam, competitive exam, one day exam होते हैं उनमें पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 39, दक्षिण भारत को ब्रह्मोस मिसाइल से लैस सुखोई 30 एम के आई का कौन सा स्क्वाड्रन मिला है? पहला, दूसरा, तीसरा और या फिर चौथा। तो दक्षिण भारत का जो ब्रह्मोस मिसाइल से लैस सुखोई 30 एम के आई है, कौन सा स्क्वाड्रन मिला है? ये पहला स्क्वाड्रन मिला, नहीं ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 40, डब्ल्यू ई एफ की ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स की 82 देशों की सूची में भारत कौन सा स्थान पर रहा? यानी डब्ल्यू ई एफ की ग्लोबल सोशल मोबिलिटी इंडेक्स की सूची जारी की गई जिसमें टोटल थे 82 देश, उसमें भारत का स्थान कौन सा रहा है? 60, 70, 76 या 82। तो भारत कौन सा स्थान पर रहा है? 76वें स्थान पर, यानी 76 पोजीशन पर रहा है। 41 नंबर देख लेते हैं, Dhaka international film festival D I F F में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? यानी ये बांग्लादेश की फिल्म इंडस्ट्री है, Dhaka international film festival. D I F F का फुल फॉर्म क्या होगा? ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल। तो किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? Children of the sun, fine finally love, castle of dream या इनमें से कोई नहीं। तो ये पुरस्कार मिला है कासल ऑफ ड्रीम को, सी ऑप्शन राइट होगा। 42 देखते हैं, 18 January 2020 को उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में किस केंद्रीय मंत्री ने इलेक्रमा 2020 का उद्घाटन किया है? यानी जो 18 January 2020 को उत्तर प्रदेश का जो ग्रेटर नोएडा शहर है में किस केंद्रीय मंत्री ने इलेक्रमा 2020 का उद्घाटन किया है?
प्रकाश जावड़ेकर, अर्जुन मुंडा, नितिन गडकरी या फिर पीयूष गोयल। तो ये उद्घाटन किया गया प्रकाश जावड़ेकर के द्वारा। ए ऑप्शन सही होगा। 43 नंबर देख लेते हैं। किस कंपनी ने भारत के, भारत में 3.5 बिलियन डॉलर में उबेर इट्स का अधिग्रहण किया है? फ्रेश मेनू, जोमैटो, स्विगी या फासास। तो ये जो अधिग्रहण किया गया है ये किया गया जोमैटो का, यानी जोमैटो कंपनी ने भारत में 3.5 बिलियन डॉलर उबेर इट्स का अधिग्रहण किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 44। 6 मार्च को किस राज्य में चापचरकुट महोत्सव मनाया जाएगा? ये जो 6 मार्च था उसमें कौन सा राज्य है जहां पर चापचरकुट महोत्सव मनाया गया, ये बताना है। मणिपुर, आसाम, मिजोरम या त्रिपुरा। तो ये मनाया गया मिजोरम में, यानी सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। अब ये बताना है कि मणिपुर को अभी जीआई टैग्स की सूची इंडेक्स जारी की गई है, उसमें मणिपुर के किस चावल को जीआई टैग मिला है, ये आप लोग के लिए क्वेश्चन है। 45 नंबर देख लेते हैं। राष्ट्रीय जनजातीय युवा विनिमय कार्यक्रम कहाँ से शुरू हुआ? पुदुचेरी, गोवा, पुणे या मुंबई से। राष्ट्रीय जनजातीय युवा विनिमय कार्यक्रम कहाँ से शुरू हुआ था? ये शुरू हुआ था पुदुचेरी से, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 46। भारत के किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा को हाल ही में भारतीय तीरंदाजी संघ का नया अध्यक्ष चुना है? तो ये अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? बिहार के हैं या झारखंड के हैं, छत्तीसगढ़ या उड़ीसा के हैं? तो ये बताना है कि किस राज्य से रिलेट करते हैं। तो ये चुने गए हैं झारखंड राज्य के हैं। ये भारतीय तीरंदाजी संघ का नया अध्यक्ष जो ये नाम है अर्जुन मुंडा, इनको चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 47। भारत की किस व्यवसायी महिला को ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है? शिक्षा शर्मा, मल्लिका श्रीनिवासन, किरण मजुमदार शाह या इंदिरा नूई। तो ये क्या नाम है इनका? किरण मजुमदार शाह। इनको जो है ऑस्ट्रेलिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया, जो ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है उससे सम्मानित किया गया। सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं। केंद्र सरकार ने आतंकवाद और सांप्रदायिक दंगा पीड़ितों को सरकारी नौकरी पाने हेतु किस डॉक्यूमेंट को अनिवार्य कर दिया है? Aadhaar card, ration card, voter ID card या पैन कार्ड। तो ये अनिवार्य किया गया है आधार कार्ड, यानी ए ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं। भारतीय तीरंदाजी संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन हैं?
ये बताना है कि भारतीय तीरंदाजी संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वीपीपी राव, अर्जुन मुंडा, वीरेंद्र सचदेवा या कैप्टन अभिमन्यु। तो ये हैं अर्जुन मुंडा, यानी वर्तमान अध्यक्ष हैं भारतीय तीरंदाजी संघ के अर्जुन मुंडा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टी, म्यांमार ने किस देश के साथ हाल ही में तैंतीस महत्वपूर्ण समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? चीन, जापान, बांग्लादेश या भारत? तो ये जो हस्ताक्षर म्यांमार ने किए हैं ये किस देश के साथ किए हैं? चीन के साथ में। ए ऑप्शन राइट होगा। एक क्वेश्चन आप लोगों से हमने पूछा था, वो बताना है आप लोगों को कमेंट के माध्यम से। वो क्वेश्चन आपको हम फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं। मेंटन कप में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? ऑप्शन दिए हुए थे सौरभ चौधरी, दीपक कुमार, दिव्यांश सिंह पंवार या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट के माध्यम से देना है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और साथ में वीडियो को कम से कम पाँच दोस्तों के साथ में शेयर भी करिएगा, जिससे उनको भी इसका लाभ मिल सके। और जनवरी माह के आप लोग को पार्ट में पचास पचास करके क्वेश्चंस मिलेंगे। अब इस तरीके से जनवरी, फिर फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये सारे महीने जितने हुए हैं, ये छः महीने, छठा महीना चल रहा है ना, तो ये सभी महीनों के Current affairs कवर कर दिए जाएंगे।